हेलो एवरीवन स्वाकत है आपका आपके अपने चैनल पर्फेक्ट वाम इसी पर मैं हूं सुनीता कवर और आज की वीडियो के अंदर हम लोग जो हमारा सेविन सेमेस्टर का सब्जेक्ट है इसके जो प्रीवियर कोश्चन पेपर से वह यहां पर डिसक्स करने वाले कि उन कोश्चन पेपर किस तरह के क्या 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 कोश्चन कहां कहां से कोश्चन वह पूछे गए थे तो यहां पर हमें पैस इंस्ट्रुमेंटल मैंटर आप अनलाइस इसके चार कोश्चन पेपर है यह वह जा करके चेक कर सकते हैं जैसे हम लोग video lectures upload करना start करेंगे उसके साथ साथ ही उसके notes रहें वह भी हमारी official website पर आपको मिल जाएंगे तो वह जा करके चेक कर सकते हैं अब एक बार के लिए हम लोग हमारा total 10 questions वह आते तो section a जो है वह आपको हैर सक्षीं करने Herman City हो सहे जंसे दो हमें आपको करने होते हैं तो हमारा हम्कोर को दिएس geral का होู่ एंडुषा Cycl young Kenneth Champs को सब्सक्सद्राव आते हैं वहाली अंग हो जाए तो फिकिंक हों यहा तो टोटल जो sections यह हमारे पास European 30 है तो इस तरहेकं से section a 20 का section B20 Marks का section C 30 P marks का वी हो जाता है तो corona आघ को कोश्चन के ौज्च पर इंदर किस तरह क्या क्या कोश्चन के पूछे रहे हैं तो पहला हमारे पासा सेक्षें एक के अंदर हमें क्य Stellar के अंदर answer देने होते है maximum 20 words के अंदर तो इसके अंदर सबसे first question आता है define beer Lambert's law तो beer Lambert's law क्या होता है उसकी definition जो है वो simply हमें यहाँ पर लिखने है second is what is quenching in fluorometry जो fluorimetry होती है उसके अंदर quenching का मतलब क्या होता है वो हमें यहाँ पर बताना है next is what are the necessary structural requirements for a compound to be UV visible light active तो कोई भी एक compound है ठीक है उसे UV visible light active होने के लिए क्या structural requirements रही होती है necessary structural requirements रही होती है वो हमें यहाँ पर बताने है next is why CH stretching appears at higher wave number than the CCL stretching vibration in IR spectroscopy तो IR spectroscopy के अंदर जो CH stretching होती है वो higher wave पर हमें क्यों दिखती है as compared to CCL stretching vibration तो यह चीज़ हमें यहाँ पर इसका reason जो है वो बताना है next is name the diluents used for solid sample in IR spectroscopy why it is used तो कौन से diluents जो है वो solid sample के लिए IR spectroscopy के अंदर use होते है और उनने क्यों use करा जाता है वो जीज़ हम लोग को यहाँ पर बतानी है now next is principle of flame photometry तो flame photometry जो हिसका principle क्या होता है वो हम लोग को यहाँ पर बताना है next is partition coefficient तो यह हम कबसे ही पढ़ते आरे तो यहाँ पर partition coefficient क्या होता है उसकी simply definition जो है वह हम लोग यहाँ पर बताएंगे next is significance of RF value तो RF value जो है इसका question मैंने देखा हर paper की अंदर इसका question जो है वो पूछा गया तो RF value जो है वो exam के लिए बहुत जादा important होती है इसे हम लोग retention factor जो है आरे को कहते हैं next is derivatization in GC तो GC है gas chromatography तो gas chromatography के अंदर derivatization जो है इ यहाँ पर बतानी है next is application of gel chromatography तो gel chromatography जो होती है इसकी applications क्या है हमारे पास में वो हमें यहाँ पर बतानी है ठीक है now next आता है हमारे पास में section B अब section B के अंदर हमारे पास 10 marks के question आएंगे ठीक है तो पहला question आता है what are fundamental vibrations तो fundamental vibrations तो होती क्या है then describe different modes of vibration in IR spectrophotometry तो अलग-अलग जो modes of vibration होते हैं IR spectrophotometry के अंदर उन्हें describe करना है last is discuss the various factors affecting fundamental vibrations fundamental vibrations को effect करने वाले अलग-अलग factors कौन से होते हैं वो हमें यहाँ पर discuss करने है ठीक है now next question is describe the principle instrumentation and applications of the following तो यहां पर दो टम्स हमारे पास दी गई है इनका principle क्या है इनका instrumentation किस तरीके से होता है इनकी applications क्या है वो हम लोग को यहां पर बताने है तो first is aas aas का मतलब होता है atomic absorption spectroscopy और दूसरा है नाफिलो टर्बीडो मैट्री इन दोनों के यह किस principle के उपर काम करते हैं इनका instrumentation किस तरीके से होता है इनकी applications क्या है वो simply हम लोग को यहां पर बताने है next is define electrophoresis discuss various factors affecting electrophoretic mobility and applications of electrophoresis सबसे पहले electrophoresis होता कि इसके definition हम लोग को बताने है उसके बाद में जो अलग-अलग factors electrophoretic mobility को effect करते हैं उनके बारे में बताना है and last electrophoresis के applications क्या होती है वो हम लोग को यहां पर बताने है ठीक है next हमारे पास में आएगा section C section C के इसके इसके इंदर first question आएगा describe various electronic transition with the help of energy orbital diagram तो जो अलग-अलग electronic transitions होते है energy orbital diagram की मदद से हमें उन्हें describe यहां पर करना है ठीक है next is what are internal and external conversions in fluorometry discuss the various factors which affect fluorescence तो पहले तो जो अलग-अलग internal and external convergence होते है flory metric के अंदर वो होते क्या है पहले हमें वो बताना है उसके बाद में जो अलग-अलग factors होते हैं जो fluorescence को effect करते हैं उनके बारे में हमें यहां पर बताना है now next is discuss the methodology and applications of partition column chromatography so जो partition column chromatography होती है उसके methodology क्या है और दूसरे उसके applications क्या है वो चीज़ हम लोगों यहां पर बतानी है next is give a detailed account on gas chromatography तो gas chromatography के बारे में यहां पर हमें detail के अंदर लिखना है जितनी भी चीज़ें हमें पता है और वो धाई से तीन pages के अंदर हम लोगों यहां पर cover करने क्योंकि यह जो question है उसे five marks का है तो बहुत जादा भी हमें यहां पर नहीं लिखना है ठीक है next is describe the methodology and development techniques of paper chromatography तो paper chromatography जो इसके methodology क्या होगी and development techniques क्या होंगी paper chromatography की वो हमें यहां पर बताने है now next question is describe the effect of solvent on absorption spectra absorption spectra के उपर solvent का क्या effect होता है वो हमें यहां पर describe करना है next is principle interferences and applications of flame photometry तो जो flame photometry होती है इसका principle क्या होता है इसके interferences क्या होता है इसके applications क्या होती है वो हम लोगों को यहां पर बताने है next is describe the instrumentation and applications of HPLC तो यह भी हमारे पास में chromatography technique है तो इसका instrumentation किस तरीके से होता है इसके applications क्या होती है वो हम लोगों को यहां पर बताने है next is what are spectrophotometry titrations describe single and multi component analysis in spectrophotometric titrations तो पहले तो यह बताना कि spectrophotometry titrations रहें वो क्या होती है उसके बाद में single and multi component analysis जो होता है spectrophotometry titrations के अंदर उसे यहां पर हमें describe करना है ठीक है तो यह हमारा complete September 2021 का question paper था now second हमारा है अप्रेल 2022 का instrumental method of analysis का question paper तो हम लोग को बता है कि जो main exam होता है end semester exam exam वो साल में एक बार होता है और दूसरी बार जो exam होता है वह यह examination का होता है तो यहां पर कुछ question paper examination के कुछ जो है वो main exam के ठीक है तो इसके अंदर मैं पास में first question क्या आएगा what is beer's law two marks वाले question से हैं तो beer's law क्या होता है वो हम लोग को यहां पर बताना है ठीक है second is what is PMT in UV visible spectroscopy तो UV visible spectroscopy होती है उसके अंदर PMT का मतलब क्या होता है वो हम लोग को यहां पर बताना है next is calculate number of fundamental vibrations in CO2 molecule तो जो carbon dioxide molecule होता है CO2 molecule उसके अंदर कितने number of fundamental vibrations होते हैं वो हमें calculate करने है next is analyst various fuel oxidant mixtures used in flame photometry तो flame photometry के अंदर जो अलग-अलग fuel oxidant mixtures को use करा जाता है उसकी list उसके नाम जो है वो हम लोग को यहां पर mention करने है next is write any one application of AAS तो atomic absorption spectroscopy होती है उसकी कोई भी एक application जो हम लोग को यहां पर लिखनी है next is define RF values वही वापिस से RF का question आगया तो RF values क्या होती है उसके definition जो हम लोग को यहां पर लिखनी है next is write any two advantages of paper chromatography तो paper chromatography के कोई भी दो advantages जो होते हैं उसके कोई भी दो जो फायदे होते हैं वहमें यहां पर बताने है next is what is derivatization and gas chromatography तो यह question भी पिछले paper के अंदर था कि gas chromatography के अंदर derivatization जो है वह क्या होता है वह हम लोग को यहां पर बताना है next Mark principle of HP LC HP LC जो इसका क्या principle होता है किस principle के उपर काम करते हैं वो हम लोगों को यहां पर बताना है next is what is affinity chromatography अब affinity chromatography जो है इसका क्या मतलब होता है वो हम लोगों को यहां पर बताना है तो यह हमारा complete होगा section है मतलब two marks के question जो यहां पर complete होगे next स्थाथ है section B जिसके अंदर हमाँ पास में 10 marks के question जो है वो रहेंगे तो फॉर्स डिस्क्राइब construction and working of double beam UV visible spectrophotometer तो जो double beam UV visible spectrophotometer होता है उसका construction किस तरीके से होता है उसकी working किस तरीके से होती है वो complete detail के अंदर जो हम लोगों को यहां पर describe करनी है next is discuss factors affecting vibrational frequency in IR तो IR जो हमारे पास में है उसके अंदर vibrational frequency को effect करने वाले factors कौन-कौन से होते हैं वो बिलकुल detail के अंदर जो है यहां पर हमें discuss करने है next is explain detectors used in gas chromatography तो gas chromatography के अंदर जो detectors use होते हैं उनके बारे में हम लोगों को यहां पर जो है detail के अंदर लिखना है next हमारे पास में एका section C section C के अंदर हमारे पास के 5 marks के questions हैं तो इसके अंदर फॉस्ट question is explain deviations from beer's law तो जो beer's law है इससे जो deviations होते हैं मतलब वो किस-किस situation के अंदर होते हैं किस तरीके से होते हैं वो completely detail के अंदर हमें यहां पर explain करने है next is discuss instrumentation of flame photometry तो जो flame photometry है इसके instrumentation को completely detail के अंदर हमें यहां पर explain करना है next is describe factors affecting electrophoretic mobility तो electrophoresis के अंदर जो electrophoretic mobility होती है उसे effect करने वाले factors जो उन्हें यहां पर हमें describe करना है next is right mechanism of ion exchange process तो जो ion exchange का process होता है उसका mechanism क्या होता है वो किस तरीके से काम करता है पूरा उसका complete mechanism जो हम लोगो यहां पर बताना है next is right applications of HPLC तो HPLC के applications क्या है वो यहां पर detail के अंदर हमें discuss करनी है now next question is discuss solvent effects on absorption spectra absorption spectra के उपर solvent के क्या effects होते हैं वो हम लोगो यहां पर बताना है next is explain factors affecting fluorescence fluorescence को effect करने वाले जो भी factors होते हैं वो हमें यहां पर explain करने है next is write a note on paper chromatography paper chromatography के उपर एक short note हो हमें यहां पर लिखना है next is describe gel chromatography in brief तो gel chromatography को बहुत ही brief के अंदर यहां पर हमें describe करना है ठीक है तो यह हमारा complete हो गया April 2022 का question paper now next paper आता है November 2022 का instrumental method of analysis का paper ठीक है तो सबसे पहले आएगा section नहीं यहां पर हमें पास two marks वाले questions है तो इसके अंदर first question is write a note on normal phase and reverse phase chromatography तो एक तो normal phase chromatography एक reverse phase chromatography यह दोनों क्या होती है इनके बारे में बहुत ही short के अंदर जो हमें यहां पर लिखना है next is give two applications of electrophoresis तो electrophoresis के कोई भी दू application तो हमें यहां पर लिखनी है next is right differences between TLC and paper chromatography तो thin layer chromatography and paper chromatography इनके बीच में क्या differences होते हैं वो हम लोग को यहां पर लिखने है next is give the principle of flame photometry तो flame photometry जो है कि इस principle के उपर work करता है इसका principle क्या होगा वो हमें यहां पर बताना है next is give two limitations of gas chromatography तो अब gas chromatography की कोई भी दू limitations क्या है वो हमें यहां पर बताना है now next is give principle of ion exchange chromatography अब ion exchange chromatography जो है यह किस principle के उपर work करती है वो हमें बताना है next is define bathochromic shift and hyperchromic shift तो bathochromic shift and hyperchromic shift दोनों की definition जो है वो हम लोग को यहां पर लिखने है next is give two limitations of atomic absorption spectroscopy तो atomic absorption spectroscopy जो होती है इसके कोई भी दू लिमिटेशन जो है वो हम लोग को यहां पर बताना है तो हमने देखा कि two marks के अंदर इस में से भी question आ ही आ रहा है हर बार atomic absorption spectroscopy से ठीक है next is discuss the theory of turbidimetry तो turbidimetry जो है इसके theory जो है वो हम लोग को यहां पर बतानी है next is define singlet and triplet exited states तो जो singlet exit state होती है and triplet exited state होती है इन दोनों की definition जो है सिफ़ा सिफ definition हम लोग को यहां पर लिखनी है अब next आएगा section B section B के अंदर हमारे पास आजाएंगे 10 marks के question ठीक है first question is discuss the theory instrumentation and applications of HPLC तो HPLC जो है इसके theory इसका instrumentation इन इसके applications क्या होती है वो यहां पर हमें detail के अंदर बताने है next is discuss the theory instrumentation and working of double beam UV visible spectrophotometer give the applications of UV visible spectroscopy तो सबसे पहले तो जो double beam UV visible spectrophotometer होता है इसके theory इसका instrumentation है किस तरीके से काम करता है इसके working जो हमें यहां पर लिखनी है उसके बाद में जो UV visible spectroscopy होती है उसके applications क्या है वो हम लोग को बताने है ठीक है third question आजाए अगर discuss the following मतलब इन दोनों के ओपर हमें बताना है पहला आता है factors affecting vibration frequency in IR photometric तो IR photometric के अंदर जो factors vibration frequency को effect करते हैं वो हम लोग को यहां पर बताने है next theory in applications of gel electrophoresis तो जो gel electrophoresis इसके theory क्या है इसके applications क्या क्या होती है वो हम लोग को यहां पर बतानी है तो beer lambert slow क्या होता है उसके simply definition लिखनी है इसके अंदर जो भी deviations होते हैं उसके causes क्या होंगे वो बताने है तो अब जो beer lambert slow है यह हमारे पास हर paper के अंदर ही पूछा किया है तो यह topic हमारे बहुत जादा important बन जाता तो यह तो हमें सबसे पहले पढ़ना ही पढ़ना है ठीक है next is the methodology of paper chromatography तो paper chromatography जो इसके methodology रहे हैं वो हमें यहां पर discuss करनी है next is discuss the factors affecting ion exchange in IEC तो IEC जो हमारे पास में chromatography ion exchange chromatography इसको effect करने वाले factors जो हैं ion exchange को वो हमें यहां पर discuss करने तो simply ion exchange chromatography के अंदर ion exchange को effect करने वाले factors जो हैं वो हम लोगों को यहां पर लिखने हैं उनके बारे में थोड़ा सा detail के अंदर बताना है next is write a note on the detectors used in IR spectrophotometers तो IR spectrophotometers के अंदर जो detectors use होते हैं उनके ओपर एक short note जो हम यहां पर लिखना है next is define electrophoretic mobility discuss various factors affecting it तो electrophoretic mobility के होते हैं इसके definition हम लोगों को बताना है जो बहुत सारे factors होते हैं इसे effect करने वाले उनके बारे में भी हम लोगों यहां पर बताना है next is discuss the principle and applications of AAS तो AAS का question पर हमारे पास हर paper के अंदर आया है जो कि atomic absorption spectroscopy तो इसका principle के हैं इसके applications के हैं वो हम लोगों को यहां पर बताना है next is write a note on the detectors of gas chromatography तो gas chromatography के अंदर जो detectors use होते हैं उसके पर एक short note जो हम लोगों को यहां पर लिखना है next is discuss the factors affecting the fluorescence तो fluorescence को effect करने वाले जो भी factors होते हैं उनके बारे में हम लोगों को यहां पर बताना है तो यहां पर हमारा नवंबर 2022 का question paper जो है वो complete होता है नाव लास्ट पेपर फूर्थ पेपर जो है instrumental method of analysis का वह हमारे पास लास्ट मई 2030 का re-examination का question paper है ठीक है तो पहला आता है section है जिसके अंदर हमारे पास में two marks की question रहेंगे तो first is define chromophore and oxochrome with suitable examples तो chromophore की definition examples oxochrome की definition examples तो हम लोगों को यहां पर बताने है next is what is the general column अब general column क्या होता है वो हम लोगों को यहां पर बताने next is what is electrophoresis तो इलाक्रोफोरेस के definition उसके बारे में थोड़ा बहुत जो हम लोग यहां पर बता सकते है next is what is quenching अब quenching क्या होता है वो हमने बताना है what is fingerprint region in IR spectroscopy तो IR spectroscopy के अंदर fingerprint region क्या होता है वो हम लोगों को यहां पर बताना है next is what is affinity chromatography affinity chromatography क्या होती है इसकी definition हम लोगों को यहां पर बतानी है next is what is derivatization in gas chromatography तो यह सेम ही question रहे वहां पास तीन बार पूचा गया है तो यह topic अपने important exam के लिए हो जाता है ठीक है तो gas chromatography के अंदर derivatization क्या है और हम लोगों यहां पर बताना है next is define the term retention factor तो आरे हम कब से पढ़े जा रहे हैं तो retention factor जो इसका मतलब क्या होता है कि definition वह simply हम लोगों को यहां पर बतानी है next is what is edge effects how to minimize it so edge effects का मतलब क्या होता है उसे minimize किस तरीके से करा जाता है वह यहां पर हम लोगों नेक्स्टाइगा सेक्शन 20 के अंदर हमाई पास के 10 मांक्स के कुश्चन का अंसर जो हम 5-6 पेज़े लिख सकते हैं मतलब ही मैक्सिमम है 5-6 पेज़े बागी उससे कम में भी आपका अंसर जहां तक जितना आप लिख सको तो फिस्ट कुश्चन इस राइड प्रिंसेपल टेक होते हैं उनके बार में हमें यहां पर अच्छय से एक्स्टेंड करना है next is explain the separation techniques involved in column chromatography to column chromatography के अंदर जो अलग-अलग separation techniques involved होती हैं उन्हें हमें यहां पर explain करना है अब नेक्स हमारे पास सेक्षन सी section सी के अंदर हमाएं पास 5 marks के questions आएंगे तो first is name the molecular vibrations in IR स्प्रस्प्रोस्कोपी तो आ ए मिना दर के नम दो करें पर लिखने तो डइमेंशनल पेपर क्रूमेटर ग्राफी क्या होती है उसके बारे में हमें यहां पर लिखना ए लेगी स्क्राइब स होतार उकस्लिप का नकनल के दाफिनिशन इनके बारे में थोड़ा बहुत जो हम लोगों को यहां पर बताना है next is what are the illusion techniques in column chromatography तो column chromatography के अंदर illusion techniques क्या होती हैं वो हम लोगों को यहां पर बतानी है next is how aldehydes and ketones can be differentiated in IR spectrum तो IR spectrum के अंदर aldehydes and ketones को किस तरीके से differentiate अलग-अलग करा पर बताना है now next is what is molar extinction coefficient the molar extinction coefficient क्या होता है उसके बारे में लोग यहां पर बताना है next is explain the principle and theory of gel chromatography gel chromatography का principle क्या उसके theory जो है वो complete हम लोगों यहां पर बताने है next is explain the various methods of preparation of tlc-tlc तो तो अलग-छोज़ प्रपरेशन होते हो हम लोगों को यहां पर बताने है next is define definition उसके बारे में थोड़ा बहुत यहां पर हमें लिखना है नेक्स डाइट application of flame photometry तो flame photometry की application क्या होती है वो हम लोगों को यहां पर mention करनी है तो यहां पर हमारा मई 2023 का भी question paper complete होता है तो total four question papers जो हमारे पास में instrumental method of analysis कि तो यह more than enough है हमें exam की preparation करने के लिए तो इसकी preparation अब हम स्टार्ट कर सकते क्योंकि मैं पता चल गया कि syllabus में से किस तरह के questions रहे हैं वो पूछे जाते हैं ठेक हैं तो इसकी PDF आपको माय टेलिग्राम चैनल पर मिली जाए कि वो जीदा आप चाहर करके चेक कर सकते हैं बागी नेक्स्ट वीडियो आप किसे पर्टिकलर टॉपिक पर चाहते हैं तो वह आप कमेंट सेक्षिन में बता सकते हैं अगर आपको वीडियो लगी तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक करना अपने फ्रेंज के साथ भी शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना थांक यू सो मच इस वीडियो को इन तक देखने के लिए और चैनल को सपोर्ट करने के लिए